नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप्स हिंदी में पहले तो आपके लिए ये जाना बहुत ही जरूरी है कि ये बिमारी रातो रात या एक दिन या एक हपते में ठीक हो जाने वाली बिमारियों में से नहीं है क्योंकि पाइस एक ऐसी बिमारी है जो समय के साथ साथ होती है और समय के साथ साथ ही बढ़ती जाती है और इसलिए इसका हिलाज भी समय के साथ साथ ही होता है और इसे पूरी तरह ठीक करने के लिए कुछ परहेज और सावधानिया बरतने के साथ साथ एक से अधिक उपाई करने की भी जरूरी होती है यह एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि किसी भी उमर के इंसान को हो सकती है जिन लोगों को अकसर कपच या पेट खराब होने की समश्य घे होती है ऐसे और यह साथ यह बिमारी जादातर महिलाओं को प्रेग्रेंसिय की दौरान भी हो जाती है इसके लावा जिन लोगों को लगातार हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है उन्हें भी पाइल सोने का खत्रा रहता है अगर आपके परिवार में पहले किसी को इस तरह की प्राबलम हो चुकी है तो आपको भी ये प्राबलम होने के बहुत सारे चांसे हो सकते हैं इसलिए ऐसे स्थिति होने पर खान पार में साउधाने वरतना बहुत ही अनिवार्य है क्योंकि ये बीमारी हमारी प्राइवेट पार्ट और गुपतांग से सम्मंदित होती है इसलिए शुरुवात में अक्सर लोग इसे दूसरों से छिपाते है और अपने आसपास के लोगों के साथ शेयर करने में भी कत्राते है लेकिन ये बीमारी हमारे पेट से शुरू होती है और जितने वी बीमारी हमारे पेट से सम्मंदित होती है उन्हें शुरुवात में तो बहुत ही आसानी से ठीक किया जाता है लेकिन अधिक समय हो जाने के बाद इन समस्याओं से निजात पाने में बहुत मशक्कत करने पड़ती है इसलिए इससे जुड़े किसी भी तरह की लक्षन दिखाई देने पर पहले दिन से ही इस पर ध्यान देना बहुत ही जरूरी होता है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बावसी पाइल्स या हैमराइट्स को दूर करने के लिए जर से खत्म करने के लिए कुछ बहुत ही असरदार और काम्याब उपाए जिनका रोजाना इस्तमाल करने से खून और दर्द की समस्य बहुत तेजी से खत्म हो जाएगे और पुराने से पुराना पाइल्स भी हमेशा के लिए दूर हो जाएगा इसके साथ हम ये भी जानेंगे कि इस समस्या में तुरंथ रहत पाने और इसे वापस आने से रोकने के लिए किस तरह की चीजें हमें ज़्यादा खानी चाहिए और कौन-कौन से साउधानिया भी भरतने चाहिए चलिए बाग करते हैं पहले नुसके की पायक्स की बिमारी को बहरी रूप से तेजी से ठीक करने के लिए जात्यादी तेल बहुत ही फाइदेमंद होता है जात्यादी तेल मुलेची, हरण और शहद, हल्दी जैसी बीस, प्राचीन, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से मिलकर बना होता है जो की पूरी तरह प्राकिर्थिक होता है और इसका इस्तमाल घाओं को भरने तथा त्वचा से सम्मंदित कई तरह के रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है इसकी सबसे खास बात ये है कि इसका असर पायल्स के मसों पर बहुत तेजी से होता है और साथ ही एक बार ठीक हो जाने पड़ ये उस जगह का इंफेक्शन को भी पूरी तरह ठीक कर देता है जिससे की ये प्राब्लम दोबारा नहीं आती इसका इस्तमाल करने के लिए रूई या कॉटन का एक टुपड़ी को जात्यादी तेल से अच्छी तरह भिगो ले अब इस भिगोए हुए कॉटन बॉल को अपने एनेस को यानि की गुदाद वाहर पर लगा कर हलके हातों से अंदर की तरफ दबाए ऐसा करने से कॉटन में मौजूद तेल निकल कर अंदर रेक्टम की और जाएगा और वहां पर मौजूद इफेक्टेट एरिया को तेजी स इसमें एक बार में हमें 2-3 ml से जादा तेल का इस्तमाल नहीं करना है अगर आपको जादा अंदर की तरह मस्से है तो आप कोशिश करें कि यह तील जादा से जादा अंदर की और चाहे इसका इस्तमाल एक दिन में 3-4 बार या दिन भर में जितनी बाहर भी आप सौचा ले जाते हैं तब हर बार फ्रेश होने से पहले और फ्रेश हो जाने की बाद इस तेल का इस्तमाल करें और साथ ही रात में सोने से पहले भी इस तेल का इस्तमाल जरूर करें इसे रात में लगाने से उस तेल में भीगोए हुए कॉटन को रात भर के लिए उस जगा पर ही लगा पाइल्स या बावासीर की बिमारी में जात यादी तेल का इस्तमाल आयूरवेद में पुराने समय से किया जाता रहा है एक हपते तक इसका इस्तमाल करते रहने से आपको बहुत ही अच्छा फल महसूस होगा लेकिन अच्छे परिनाम के लिए इसके साथ कुछ और घरेलू नुस्कों का भी इस्तमाल किया जाना चाहिए इसके लिए अगला जो नुस्का है उसे बनाने के लिए हमें जरुत होगी जामुन के बीज आम के बीज और जीरा प पाइल्स की विमारी की परिशानी से काफी दिन हो गया है और अक्सर खून आने की प्रॉब्लम बनी रहती है तो ऐसे सिमें आम के बीज बहुत अधिक लाबकारी होते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले आम और जामुन के बीजों को अच्छी तरह सुखा ले और इनका प की बीज में 25 से 30 ग्राम आम की बीज का पाउडर और 25 घुने हुए जीरे का पाउडर सारी चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर ले इस तरह से आपका ये नुस्का तयार हो गया इस तयार पाउडर का सेवन रोजाना सुबर एक चमच खाना खाने के बाद बहुत हलके यानी ग कामुन के बीच हमारे पेट को साफ करते हैं और हमारे स्टूल को भी नरम बनाते हैं जिससे की फ्रेश होते समय हमें ज्यादा जोर नहीं लगाना पड़ता है और साथी ये हर तरह के इंफेक्शन को भी तेजी से खत्म करता है इसनुसके का इस्तमाल हमें सुबह और दिन के खाने के बाद ही करना है रात के खाने के बाद इसका स्तमाल नहीं करना है इसके एलावा एक और आयूरवेदिक उपाई है जो हैमरॉइड में बहुत ही फायदे मंन है वह यह लावा आप चाहे तो इसे ऑल लाइन भी खरीच सकते है अवियारिस्ट का इस्तिमाल पेट से जुड़े सभी तरह के रोगों के लिए किया जाता है और खासकर पाइल्स में ये बहुत ही जादा फायदेमंद होती है जात्याती तेल के तरह ही अवियारिस्ट ये भी 15 से अधिक आहिर्वेदिक चड़ी बूटियों से मिलकर बना है पाइल्स में होने वाले अशेहनिय दर्द के लिए ये बहुत ही कारगर माना जाता है इसका इस्तिमाल करने के लिए एक कप हलका गर्म पानी ले ले और उसमें दो से तीन चमच अवियारिस्ट मिला कर रोजाना सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद सेवन करें लगातार इसका इस्तिमाल करते रहने से आप देखेंगे कि दिन प्रती दिन आपके दर्द में बहुत ही कमी हो जाएगी और पाइल्स के बिमारी में भी सुधार आता जाएगा अब यारिस्ट का इस्तिमाल एक बार में 15 से 20 एमिल सधिक नहीं करें और साथी गर्भा औरस्ता के दौरान इसका सेवन करना हानिकारक हो सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाएं इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें इसके लावा कुछ साधारन खाये जाने वाली चीजे होती है जो पाइल्स होने पर बहुत ही ज्यादा फाइदेमन सिध होती है इसके लिए मूली और करेले का रस भी बहुत ही उपयोगी होता है जिन लोगों को भी खूनी या बादी किसी भी प्रकार की बावसिर की समस्य है उन्हें एक हपते में तीन बार एक कप करेले का रस और एक कप मूली का रस जरूर पीना चाहिए ऐसा करने से इंफेक्शन तेजी से ठीक होता है और बुरे से बुरे दर्द में भी तुरंत राहत मिलती है इसके इलावाद फलों में नारियल पानी पपीता तरबूज बेल का फल और जामून बहुत ही फायदेमन होता है बेल का फल पाइल्स में बहुत ही चमतकारी ओशेदी के तरह काम करता है जिन लोगों को भी बुरे से बुरा कब्च या ऐसेडिटी की समस्य है उन्हें हपते में तीन बार इसका सरवत या पौडर का इस्तमाल करना चाहिए इसके साथ ही रोजाना एक टाइम नारियल पानी पीने से भी बहुत ही फायदेमन होता है नारियल हमारे पेट को गरम होने से रोकता है पाइल्स के दोरान पेट में बड़ी जरा से भी गरमी अच्छानक या फिर फ्रेश होने की बाद होने वाले दर्द का कारण भी बन सकत है ऐसे में रोजाना खाली पेट आधा ग्लास नारियल पानी पीना बहुत ही लावकारी होता है इसके लावा पेट को ठंडा रखने के लिए ताजा बना हुआ दही भी बहुत ही फाइदेमंद होता है रोजाना सुबह नास्ते में साधे या नमकीन दलिये या ओट्स के साथ आतही का सेवन करने से शरीर में फाइबर की मात्रा भी बढ़ती है और पेट की गर्मी भी कंट्रोल में रहती है इसके लावा सच्चियों में पालक और कटहल बहुत ही ज़्यादा फाइदेमंद होती है क्योंकि इन दोनों में ही आइरन और फाइवर के मात्रा अधिक होती जो कि बावसित की बिमारी में बहुत ही महत्वपून भूमिका निभाती है शरीर में आइरन और फाइवर प्रचूर मात्रा में होने से हमें स्टूल पास यानि की मल विसरजित करने से किसी भी तरह की समस्या का सामनर नहीं करना पड़ता और शरीर में आई कमजोरी भी तूर हो जाती है अगर आप रोजाना रोटी खाते हैं तो खाने में रोटी की मात्रा कम करके आप अपना आधा पे सीजनल फ्रूट से भर ले और साथी गेहू के आटे की जगा रोटी बनाते समय उसमें थोड़ी मात्रा में जौ का आटा भी मिक्स कर दे इसके अलावा पाइल सोने पर शरीर में पानी का कमी होना इस बिमारी को और बत्तर बना सकता है इसलिए दिन भर में ज्यादा से ज्यादा पानी पिए लेकिन एक घंटे में 200 ml से ज्यादा ना पिए पायर्सिया बावसित की बिमारी एक बहुत ही गंबीर और दर्दनाग बिमारी है इसलिए चाहे इसकी शुरुवाती स्टेज हो या फिर ये ठीक होने वाला हो बिना खान पान में परहेज किये या बिना सावधानी वरते इसे जड़ से खत्म करना और संभव है इसलिए खान पान में ज्यादा थीखा या मसालेदार भोजन जब तक आपको तकलीफ हो तब तक पूरी तरह से ही छो अगर आप अंजाने में कुछ तीखी या मसालेदार चीजे खा लेते हैं तो उसके बाद अपने पेट में होने वाली गर्मी को ठीक करने के लिए खीरे और पुदीने का जूस जरूर पिए या फिर तुरन एकलास नारियल पानी का सेवन कर ले हैमरोइड सोने पर मस्से होन और उनमें से खून आने की प्रॉब्लम होती ही है यह मस्से बड़ी हुई बादी फैट का ही एक रूप होता है इसलिए इस बिमारी में ऐसे चीजों का सेवन करना जो कि हमारे शरीर में बादी और फैट की मात्रा को और अधिक बढ़ाए वो भी इस बिमारी को दो गुने जादा रफतार से बढ़ा सकता है इसलिए जितनी भी मैदे से बनी हुई चीजे होती है जैसे कि ब्रेट टोस्ट बिस्किट बंस ऐसी चीजों का सेवन कम से कम ही करें और साथी चर्बी पैदा करने वाली चीजे जैसे कि आलू चना चने की दाल बेसन और सोया बिन या उसस बनी हुई चीजों से जितना हो सके उतना ही दूर रहें क्योंकि यह सारी चीजे शरीड में पानी को सोकती है और कथ purity की संभाना को बढ़ाती हैं पाइल की विमारी के दौरान हमारा पेटि पूरी तरफ चाहरा पहुत ही जरूरी होता है क्योंकि इस बिमारी के मुख्य जिनमें की प्रजिटिव की मात्रा जादा होती है ऐसी चीजों का कम से कम सेवन करें और बाहर का जंक फूट खाने की जगा घर पर बना हुआ साधा भोजन ही करें पाइल्स की बिमारी में हमारा ब्लड प्रेशर पूरी तरह सामान्य होना चाहिए क्योंकि कई बार सिर्फ हमेशा नौन में ज्यादा खाते हैं ऐसे लोगों को इस बिमारी के दौरान इन सारी चीजों को पूरी तरह बंद कर देना चाहिए इसके लावा ज्यादा मीठा या खट्टा भी इस बिमारी को बढ़ा सकता है खासकर जो बाहर की बनी हुई मीठी चीजे जैसे कि आइस क्र बनाती है और कश होने का सबसे बड़ा कारण भी बन जाती है साथी खटाई शरीर में जक्मों को और ज्यादा पकाने और और गंभीर बनाने में सबसे मेहद्वपून भूमिका निभाती है इसलिए खट्टी चीजे जैसे कि कैरी और इमली या इन से बनी हुई चीजे इस पर दौरां बंद करते उवमिदा करते हैं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें अगर हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसे परिशानी का हर डून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट गर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉलीशन के साथ मैं आउंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिसे आप अपने परिशानी को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हल्दी रहें खुश रहें थैंक्यू दोस्तो हमारी वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले सबी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके